अगर घर में मनी प्लांट गलत जगह पे लगाए हैं तो उसे तुरंत हटा दे बरना घर में आ जाएगी कंगाली नमस्कार दोस्तों गैन देर्सन चैनल में आप सबों का स्वागत है मनी प्लांट को पैसा खिचने वाला पौधा माना जाता है जी दरसल ये पौधे वास्तु सास्त्र में महत्पून बताये गए हैं ये पौधे एक तरफ घर की सोभा बनाने का काम करते हैं तो दूसरी तरफ लोग इसे घर में या बाहर लगा कर वहां मौझूद नेगेटिविटी को दूर करते हैं जी दरसल घर में नेगेटिविटी को दूर रखने वाले मनी प्लांट को बास्तु के नियमों के मुताबिक घर में व्यवस्तित किया जाए तो ये जीवन में सुख एवं सम्रिद्धी ला सकता है आप सभी को बता दें कि मनी प्लांट को प्यवस्तित करने से लेकर इसके रख रखाओ को लेकर वास्तु में विसेस निर्देश दिये गए हैं और अगर इनकी अंदेख ही करे तो ये नुकसान दायक साबित हो सकती है तो चिलिए आज हम आपको बताते हैं इसके बारे में सौक में लोग मनी प्लांट को गिप्ट करने की भूल करते हैं हाला कि जो देने और इसे गिप्ट के तौर पर लेने वाले दोनों के लिए भारी साबित हो सकता है मनी प्लांट को गिप्ट यानि उपहार में किसी को देना नहीं चाहिए जी दरसल इसका संबन सुक्र ग्रह से होता है और ऐसे में सुक्र देव नाराज हो सकते हैं वहीं सुक्र ग्रह अगर प्रसन्न हैं तो घर में सुक्ष सम्रिद्धी और सांती भड़ा माहोल बना रहता है मनी प्लांट को कहां लगाना चाहिए आई ये जान लेते हैं घर के बाहर इसे नहीं लगाना चाहिए जी दरसल बासु के अनुसार इसे हमेशा घर में ही रखा जाना चाहिए जी दरसल बाहर ये पौधा सुक्ष सकता है और आपको आर्थिक तंगी का सामना करना पर सकता है अगर आपका मनी प्लांट फर्स पर फैला हुआ है ध्यान रहे इसको जमीन पर फैलने नहीं देना चाहिए जी दरसल तेजी से फलने फुलने वाला ये पौधा अगर जमीन पर फैलने लग जाए तो भी आर्थिक तंगी होने लगती है इसे हमेशा उपर की और चराना चाहिए अगर आपका मनी प्लांट सूखा परने लगे अगर आपका लगाया हुआ मनी प्लांट किनी कार्णों से सुख गया हो तो इसे जल से जल घर से हटा दे वरना घर में कंगाली आ सकती है इसे कभी भी घर के अंदर सुखने ना दे दोस्तो इन सब बातों का अवस्य धान रखे अगर आप घर में मनी प्लांट लगाते हैं वरना आपको काफी बड़ी परिसानियों का सामना करना पर सकता है अगर आप गलत जगा पर मनी प्लांट को लगाते हैं तो